तो अभी मैं ऑफिस से निकल गई हूँ और आज मैं ऑफिस से आधे एक घंटे पहले निकली हूँ, क्योंकि मैंने स्टाफ से पहले ही बोल दिया था कि शाम ज़्यादा हो जाती है तो ऑटो बिल्कुल भी नहीं मिल पाता है। यहाँ पे चार बजे के बाद ऑटो बिल्कुल भी नहीं जाती है। और अभी मेरे हस्बैंड नहीं है तो मैं स्कूटी से बिल्कुल भी नहीं आ जा रही हूँ, क्योंकि स्कूटी निकालना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जा रहा है। तो इसलिए अभी मैं जल्दी जल्दी से जा रही हूँ, रास्ते से कुछ कुछ सामान लेती जाऊँगी। तो यहाँ मुझे ना जब मैं ऑटो से उतरी तो यहाँ पे काफ़ी फ्रेश फ्रेश पत्ते गोभी दिख रहे थे, तो मैंने सोचा ना कि चलो ले ही लेती हूँ, शाम को इसको बना लूँगी। और फिर उसके बाद मुझे कुछ किराना स्टोर से सामान लेना था ना किचन के लिए, तो मैं यहाँ पे आ गई थी। तो ये बस ऑटो से उतरते ही आगे थोड़ा बाज़ार है तो मैं वहीं से ले लेती हूँ। अभी ना मैंने सारा सामान ले लिया है, मतलब जो जो सामान मुझे लेना था ना तो मैंने ले लिया। बट मेरे साथ ना हमेशा ये होता है, घर में रहो ना तो मुझे बहुत कुछ याद आता है कि ये लेना है वो लेना है, बट जब मैं यहाँ पहुँचती हूँ ना राशन की दुकान पे तो एकदम से पता नहीं मेरे दिमाग से ना वो चीज़ निकल जाता है और भूल ही जाती हूँ। तो मैं हर बार सोचती हूँ कि मैं लिख करके ले जाऊँगी ताकि मेरे लिए आसानी हो, बट पता नहीं क्यों तो मैं लिखना भूल जाती हूँ और जब वहाँ मैं पहुँचती हूँ तो वहाँ जा कर के भी मैं भूल जाती हूँ। तो वो जो राशन वाले भैया ना तो कभी-कभी बहुत गुस्सा हो जाते हैं, क्योंकि मैं सोच सोच करके सामान बोलती हूँ ना कि ये भी चाहिए वो भी चाहिए, तो वो बोलते हैं कि आप लिख करके हमेशा लाया करो और जब आती हो तो आप टाइम ज़्यादा लगा देती हो, मतलब याद नहीं रहता, मैं भूल जाती हूँ तो टाइम ज़्यादा ही लग जाता है। हो सकता है आप लोगों के साथ भी किन्हीं के साथ ऐसा होता होगा, मेरे साथ ना हर बार होता है। खैर ये हम महिलाओं की लाइफ में तो चलते रहेंगे। तो मैंने ना किचन के लिए अपना जो जो सामान लेना था वो ले लिया है और साथ ही के लिए भी चिप्स वगैरह ले लिया है। तो अभी मैं यहाँ से ना फ़ौरन निकलूँगी क्योंकि भूख मुझे काफ़ी ज़ोरों की लगी है और टाइम बहुत ज़्यादा हो गया। तो मैं मिलती हूँ अभी घर पे। तो यहाँ मैं घर पे आने के बाद कपड़े वगैरह चेंज करके मैं फ्रेश होकर के किचन में आ गई हूँ और मैं आज अपनी अम्मी के पसंद का एक रेसिपी बनाऊंगी जो कि बहुत ही इजी है और ट्रस्ट मी गाइस बहुत टेस्टी लगेगा। आप लोग एक बार ट्राई करना। यहाँ मैंने हरे मटर ले लिए हैं, मैंने यहाँ तवा चढ़ाया एक बर्तन और दो चम्मच इसमें तेल डाल दिए और दो से तीन हरी मिर्च डाली और मोटे मोटे साइज़ के मैंने इसमें प्याज डाल दिए और ऊपर से मैंने मटर डाल करके बस इन सबको मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा स्वाद के लिए नमक इसमें डाला है और थोड़ा सा चटपटा स्वाद के लिए चाट मसाला डाल दिया है। बस इतना काफ़ी है। इन सबको मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को ना मीडियम करके ढक देंगे। ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट बस टाइम आप लोगों को लगेगा। बस ये पक करके रेडी हो जाएगा। बहुत टेस्टी बनता है, बहुत ही ज़्यादा। आप लोग एक बार प्लीज़ ट्राई करना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि कैसी बनी थी।
और फिर मैंने यहाँ पे थोड़े से वॉश बेसिन में ना बर्तन पड़े थे तो मैंने इसको फटाफट से धो लिया था और उधर इंडक्शन पे मैंने ना दूध चढ़ाया था। आज मैं पनीर बनाने वाली हूँ और मैं कैसे पनीर बनाती हूँ आप लोगों को बताती हूँ। बहुत ही फ़नी आप लोगों को लग सकता है बट मेरे लिए इजी है। मैं इस तरीके से हमेशा बना लेती हूँ, मेरे लिए आसानी होता है। मैं छन्नी के ही ऊपर नींबू डाल देती हूँ ना, ताकि बीज वगैरह उसमें बिल्कुल भी कुछ भी ना चाहे। आप चाहे तो विनीगर से भी फाड़ सकते हो दूध को। तो यहाँ पे मैंने और इस तरह के छन्नी में ना आसानी से पानी भी पूरा ड्रेन हो जाता है। तो बस मेरा पनीर बनाने का कुछ ऐसा ही सिस्टम है, सबका अपना अपना तरीका होता है। तो मैंने ना इस तरह के छन्नी में ही सारे पनीर को फाड़ लिया है और ऊपर से थोड़ा सा पानी भी चला दिया ताकि जो भी पनीर का खटासपन होता है ना नींबू वाला, तो वो आसानी से इसमें निकल भी जाता है। बहुत ही आसान है। उसके बाद मैं क्या कर देती हूँ ना कि एक कॉटन के कपड़े में इसको डाल दूँगी और कहीं किनारे में टांग दूँगी, तो ये अच्छे से पनीर बन करके रेडी हो जाता है। देख सकते हो ऐसे ऐसे घुमा करके मैं सारा पानी इसका निकाल देती हूँ। अभी यहाँ पे मैंने एक कपड़ा ले लिया कॉटन का, अभी मैं इसमें सारा पनीर डाल करके और इसको अच्छे से बांध करके कहीं किनारे पे टांग दूंगी तो ये पूरा अच्छे से पानी निकल जाता है। अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग किस तरीके से पनीर निकालते हैं। मैं तो कुछ ऐसे ही निकालती हूँ हमेशा। तो बस पनीर भी बन करके रेडी हो गया है और अभी भूख काफ़ी ज़ोरों की लगी है तो यहाँ पे मेरी अम्मी वाली रेसिपी भी बन के रेडी हो गई है और साथ ही मैंने ना गर्मा गर्म चाय भी बना लिया था।
ज़्यादा यमी बना था, खा करके।
बहुत करके मज़ा आ गया। मुझे याद भी नहीं आ रहा है कि लास्ट बार मैंने कब खाया था, लेकिन इतना याद है कि काफ़ी दिनों के बाद मैंने बनाया है और खाई हूँ। जहाँ तक मुझे याद है कि जब मैं मेरा बेबी होने वाला था ना, जब परी होने वाली थी, शायद मैं उस टाइम खाई थी। उसके बाद मुझे याद भी नहीं है कि मैंने कब खाया है, बट बहुत टेस्टी बना था। देखिए मैं जब तक किचन में गई काम करने, इधर मैडम ने सारा काम करके बेड़ा गर्क कर दिया है। इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा होगा कि इसने सारे पाउडर ख़राब कर दिए, सारे पाउडर मतलब गिरा दिए और बेड को भी आज गंदा कर दिया है। देख सकते हैं ये हमेशा ऐसे ही करती है। मैं थोड़ा सा हटती हूँ ना इसके नज़र से, ये कुछ ना कुछ कारमात करती है। अगर बच्चे आपके घर में हैं और शांत माहौल बना है घर का, तो समझ लीजिए कि कुछ ना कुछ चल रही है खुरपाती और आपका काम बिगड़ने वाला है घर का। तो आप लोग थोड़ा एहतियात दीजिए बस, नहीं अगर यह एहतियात देंगे ना, नहीं ध्यान देंगे तो कुछ ऐसा ही हाल होगा। तो बस इसकी बदमाशी ऐसे ही चलती रहती है। तो अभी मैं जा रही हूँ ये खाने के लिए क्योंकि भूख काफ़ी ज़ोरों की लग गई है। मैं ऑफिस से आने के बाद भी कुछ न कुछ काम करने लगी थी तो टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया था। तो मैं अभी जा रही हूँ इसको खाने के लिए, साढ़े सात बज गए। तो अभी मैं फटाफट खाऊंगी। तो जब मैं खा रही थी ना तो एक पास से नेबर्स आ गए थे, बगल के ही है, कह लीजिए मेरी फ्रेंड की ही जैसी है, काफ़ी प्यारी है। तो वो आई थी अपने बालों को दिखाने के लिए, मतलब मुझसे पूछने आई थी कि मेरे बाल कैसे अच्छे होंगे। देख सकती हैं इसके बाल कितने ड्राई और बहुत ही हार्ड है। तो ये हमेशा मेरे बालों की तारीफ़ करती है, मेरे बाल सिल्की है ना, इसलिए तो बोलते हैं कि आपके जैसे बाल कै-, कब होंगे, कैसे होंगे। तो मैं इसको वही बता रही थी, बट ये सुनती ही नहीं है। इसको बोलो ना तो ये बस बात को टाल देती है और फिर बाद में आकर के मुझसे पूछती है कि मेरे बाल अच्छे नहीं हो रहे हैं, आप प्लीज़ बताइए, कुछ कर दीजिए मेरे बालों को। तो वही मैं इसको बता रही थी कि क्या क्या उपाय करना है।